हेलो दोस्तों वेलकम बैक अगेइन यह सेल्फ टेस्ट टू जो आप बहुत ही बेसबरी से इंतजार कर रहे थे सेल्फ टेस्ट वन जिसने भी नहीं दिया है फटावट से लिंक डिस्क्रिप्शन में है आप देदो सेल्फ टेस्ट वन को क्योंकि वो बहुत जादा important role play करेगा जो आपका पार्ट A है उसमें यह पार्ट B है उसके बारे में बात करेंगे जो आपकी चार units है ठीक है वहां के जो MCQ practice questions है वो है यह जो questions है बहुत जादा important role play करेंगे आपकी preparation में जिसने भी पहले मैं आपको recommend करूँगा जिसने भी पहले की जो videos हैं जिसमें मैंने explain की हैं सारी चीजे वो अगर नहीं देखी है unit 1,2,3,4 की link description में है फटाफट से देख लो उसके बाद self test 1 करना और उसके बाद self test 2 करना ठीक है तब आपको फाइदा लगेगा इन videos का otherwise यहा है basically एक practice video है okay so अगर channel को subscribe नहीं किया है तो कर लीजिए because अपने जो channel की growth है आप लोगे support की वैसे बहुत बढ़िया चल रही है सुबह ही मैंने 1700 का जो target था वो complete किया था मतलब मैंने क्या हम लोगों ने ठीक है और now 18,20 हमारा जो next target है वो 2000 का है ठीक है soon we will complete it I know that आप लोग support करोगे and I am also supporting you all right तो 16 फैब को exam है बिना कोई time waste किये हम आज की video start करते है तो फटाफट से आपको पता है pen and paper लेना है फटाफट से pen and paper लेके बैठ जाएए और सेम भही काम करना है जो self test one में किया था मैं question बोलूँगा explain करूँगा आप 5 second या फिर उसका halt लेके वीडियो को pause करके अपने answer mark करेंगे और फिर रम फिर आगे बढ़ेंगे और जैसे ही आपके marks complete हो जाएएगे मतला पूरा जो वीडियो complete हो जाएगा उसके बाद अपने marks आप comments में upload करेंगे ठीक है बहुत सारे बच्चों के जितने भी question गलत हुए न उसी में हुए है तो उस unit को pdf से पढ़ लो more than enough है इतने ही पढ़ने की जरूरत है बस ठीक है ओके चलो पहला जो question है आज का वो है एक second मैं pen निकाल लेता हूँ तो पहला जो question है वो आज का है चलो which of the following is the example of code of conduct which of the following is the example of code of conduct of physical activity facilitator मैंने वीडियो में discuss किया था code of conduct क्या होता है set of rules होते है ठीक है इसके जो आपका जो physical PT teacher होता है उसके तो देखो सबसे पहले conducting assembly क्या ये assembly conduct कराना ये rules में है उसके ओके देखते हैं चलो create an environment for learning learning के लिए environment create करना conducting extra mural program conducting intramural program अब यहाँ पे इस question को समझने के लिए आपको पता होना चीए extra mural program क्या होता है और intramural program क्या होता है ठीक है तो वो videos में explain किया था मैंने extra mural मतलब competition जहाँ पे होता है ठीक है और team games में जहाँ competition होगा that is extra mural ठीक है और intramural और वो भी state के बाहर intramural का मतलब आपके state के अंदर जो friendly matches या फिर normal जो होते हैं वो क्या हो जाएगा intramural programs होते हैं तो यह क्या code of conduct तो यहाँ पे जो meaning समझना है code of conduct का वो है कि जो code of conduct होता है वो क्या होता है set of rules ठीक है अब आप video को pause करें answer को mark करें फटावट से मैं आपको बताता हूँ answer क्या होगा okay the answer is option number b बहुत सारे लोगों को लग रहा होगा कि conducting assembly भी थो हो सकता है क्योंकि वो भी physical activated जो आपका trainer है उसका काम है yes देखो इसमें confusion मत करना क्योंकि जो conducting assembly है obviously उसका काम है लेकिन उसका rule book में नहीं है ठीक है उसका rule नहीं है कि भी करवानी करवानी है ठीक है न तो यहाँ पर क्या होगा create environment for learning उसका जो main काम है वो क्या है create environment, सीखने के लिए एक ऐसा environment create कर देना okay now next question पर move करते है question number two है हमारे पास which of the following is not the role of physical educator तो यहाँ पर questions और options को ध्यान से पढ़ना सारे questions में ठीक है now which of the following is not the role of physical educator physical educator का कौन सा role नहीं है आपको बताना है ध्यान से पढ़ना not लगा हुआ है create an environment for learning यह तो हमने अभी देखा यह तो है उसका काम okay serve as a role model अपने जो student होते हैं उनके लिए role model का काम करे okay हो सकता है maintain professional etiquette professional etiquette जो होते हैं school में उनको maintain करना etiquette मतलब जो संसकार ठीक है etiquette का मतलब का होता है संसकार behavior okay maintain the academic result of the students अचा यहाँ पर यह जो है यह उसका option नहीं होगा ठीक है the answer is यह role उसका नहीं है क्योंकि देखो environment वो create करता है ठीक है serve as a role model करता है maintain professional etiquette maintain the academic अब academic तो जो academic जो details होती है वो कौन आपकी class teacher भरती है आपके जो report card होते है उसमें academic जो result है उसको कौन तियार करता है आपकी जो class teacher होती है वो तियार करती है ठीक है तो इसका next देखो video को pause कर लिया करो जैसे ही question सामने आए सबसे पहले video को pause करो पहले खुद समझो question को उसके बाद अगर question समझ में नहीं आया तो मेरी explanation का wait करो otherwise फटा-फट से ठीक मारो और आगे चलो now next देखो question number 3 which of the following is not the code of conduct of physical activity trainer इस में से कौनसा code of conduct नहीं है physical activity trainer का let me zoom मैं इसको zoom कर लेता हूं थोड़ा okay now which of the following is not the code of conduct इस में से कौनसा code of conduct नहीं है ध्यान रहा है नहीं है collaborating with others to expand opportunities अगर आपने जो videos थी code of conduct वाली वो नहीं देखी है तो देख लो एक बार क्यूंकि उसी पर देखो बार-बार question आ रहा है collaborating with the others to expand opportunities दूसरों के साथ collaboration करना पनी opportunities को extend करने रहे ठीक है respect and value of others opinion जो दूसरा कोई बंदा क्या opinion दे रहा है उसकी इज़त करना basically ठीक है हो सकता है commit to lifelong learning ओके lifelong learning कमिट करना जो students होते हैं मतलब हमेशा के लिए एक ऐसा environment create करना जिसमें बच्चे सीख सकें simple सी बात है यह तो अभी पहली देखा हमने पहले question में second में भी now conducting parents teacher meeting parents teacher meeting करवाना ठीक है वो करवाता है लेकिन उसके क्या rule book में है क्या वो rules में है उसके rule है कि भाई करवानी करवानी है जी नहीं लेकिन यह काम ऐसे है उसको करने ही करने पड़ेंगे code of conduct का मतलब उसका rule है कि भाई यह काम करना ही पड़ेगा okay now तो answer क्या हो जाएगा इसका डी ठीक है question number three का answer हो जाएगा भाई यह डी okay next देखो question number four पर move करते हैं question number four क्या कहता है now question number four कहता है which of the following is the aim of ppm जो parents teacher meeting होती है उसका aim क्या है ठीक है हो सकता है ठीक है उस पर क्या करते है फिटनेस जो report होती है उस पर discussion कर सकते है उसके बाद क्या है inventory management by the child यहां पर देखते हैं okay the second option क्या है inventory manage by management by the child क्या ऐसा हो what is inventory management inventory management होता है क्या basically जो sports equipment होते है उनको manage करना अच्छे से ठीक ठाक रखना और यह सारी चीज़ तो क्या यह ptm का target होता है जी बिलकुल नहीं यह तो होता ही नहीं यह फायात option है ठीक है option number c देखो maintaining professional etiquette in assembly okay free play with the help of children ध्यान से सुनो units combine है mix और रखी है ठीक हो ptm के question में free play का question मैंने option डाले हुए तो यहाँ पर क्या है अगर कोई ऐसा आ जाए आपकी units को आपस में mix भी कर दें तो भी आप confused नहीं होंगे ठीक है now aim of ptm क्या है वीडियो को pause करो फटाफट से और answer mark करो फिर check करना ठीक है answer is a discuss the fitness report of the child child की fitness report को discuss करना है maintaining professional etiquette in the assembly सिर्फ assembly में maintain करेंगे क्या बिना assembly के नहीं कर सकते हैं तो यह option हो जाएगा गलत को option को ध्यान से समझना है तब जाके free play का तो भी role ही नहीं है यहाँ पर है ओके next देखो question number five important question है इस type का एकाद question जटका मारेगा आपको मुझे पता है okay now world environment day is celebrated in बहुत सारे लोगों ने अगर pdf देखी थी तो उसमें एक line में था इसका answer ठीक है तो जिसने भी pdf या फिर video नहीं देखी है फटा-फट से जाके सीख लो पहले कुछ okay उसके बाद आना इस video पे now देखो world environment day is celebrated on 5 जुराई 5 अगस 25 फरवरी 5 जून दा आंसर इस 5 जून ठीक है okay next देखो next है which of the following which of the following is the example of gymnastics इने में से कौन सा ऐसा example है जो gymnastics का है पहला diving okay parallel bars okay tracking judo फटा-फट से इसको pause करो answer mark करो फिर आगे चलो diving diving क्या होता भी है diving सबको पता है क्या होता है diving पानी में चलांग लगाना है ना उसके बाद तो क्या यह gymnastic है बिल्कुल नहीं यह तो aquatics वाली उसमें आ जाएगा okay parallel bars parallel bars क्या होती है जी हाँ this is the answer answer number b tracking नहीं judo भी नहीं आपको पता है judo tracking क्या होती है तो gymnastics मतलब जहां पर जो मैट होता है उसके उपर कोई काम हो रहा है तो okay now next देखो chess is the example of chess is the example of chess किस चीज़ का example है क्या chess एक team game है okay क्या traditional exercise है okay क्या minor game है नहीं पता या फिर aquatics है okay तो aquatics तो पानी होता है सबको पता है जो पानी से related तो क्या chess पानी है या पानी में खेलते हैं बिल्कुल गरत ठीक है तो यह तो बिल्कुल भायात option है पता नहीं कैसे डाल दिया हमने सिमिलर जैसा डालना चाहिए था कुछ तो देखो team game है क्या एक chess एक team game है तो फटा फट से वीडियो को pause करो answer को mark करो ठीक है क्या यह traditional exercise है क्या यह बहुत पुरानी exercise है अब exercise होगी मतलब fitness related है तो chess से क्या fitness बनती है जी नहीं ठीक है the answer is minor game option number c is the correct answer और यह पर answer क्या हैगा minor game ओके now next question देखो question number 8 क्या कहता है what should be the duration of the assembly जो assembly होती है उसकी duration क्या होनी चाहिए पहला क्या वो 15-30 minute की हो सकती है okay क्या वो 15-20 minute की हो सकती है क्या वो 20-30 minute की हो सकती है या फिर क्या वो 30-40 minute की हो सकती है आपको यह पता करना है फटाफट से वीडियो को pause करो, answer मा करो और आगे बढ़ते हैं, ठीक है, the answer is answer is 15 to 20 minutes, option number B ठीक है, मैंने sample paper था, उसमें भी discuss किया था ये और जो मेरी video थी, उसमें भी discuss किया मैंने, ठीक है, और यहाँ पर भी discuss किया, 15-20 minutes is the right answer, okay, now, this was all about the physical roles and responsibilities of physical activity trainer, इसके जो MCQs थे होते हैं, खतम अब हम बढ़ते हैं, second unit के उपर जो है, assessment and evaluation के उपर, this unit is also very important, ठीक है, तो चलो यहाँ का question number 9 देखते हैं, the act of learning to make judgment the act of learning to make judgment, question ध्यान से पढ़ना आपको चक्कर आ जाएंगे नहीं तो ठीक है, question को बिल्कुल ध्यान से पढ़ना चक्कर आ जाएंगे, option देखके और question देखके, फटा-फट से मैं request करूँगा, कि video को pause करके, एक बार इसका answer जरूर mark करें, मैं देखना चाहता हूँ, किसने सही किया, किसने गलत किया, ठीक है, देखो now, the act of learning यहाँ पर ध्यान से सुनना, the act of learning to make judgment act of learning to make judgment, यान कि judgment बनाना सिखाएगा कौन सिखाता है भाई, कि evaluation, evaluation तो judge करता है assessment, बिल्कुल सही answer, option number B is the correct answer, evaluation का तो concept ही नहीं है, यहाँ पर evaluation का मतलब judge कर दिया, लेकिन यह judge करना सिखा रहा है, सिखा रहा है तो assessment, और सीखते किस में हैं बच्चे, assessment में सीखते हैं, समझे में ही बात, ओके, next देखो, question number 10 क्या कहता है which of the following is the closer result, इसमें से कौन सा closer result है, जिसने भी PDF नहीं देखी, वीडियो नहीं देखी, उसमें explain किया था closer result क्या होता है भाईया evaluation क्या करता है, judge करता है, assessment क्या करता है, सिखाता है, BMI क्या होता है body composition होता है और interest क्या होता है जो abilities और interest वाला concept है, यहाँ वाला interest interest मतलब जो हमें पसंद है करना ठीक है, तो यहाँ पर closer result मतलब जो result देखा, result कौन देता है evaluation समझ में आई बात, result कौन देता है evaluation, okay next question देखो question number 11 okay, evaluation focus on 11, जो evaluation होता है वो किस पर focus करता है सबको पता होगा, मेरे यसाब से तो जिसने भी देखियोगी videos, learning पर learning पर कौन focus करता है, assessment recording, मतलब जो records होते हैं, उनको रखना बिलकुल नहीं, वो तो inventory type का एक subject हो गया, फिर grades is the correct answer, क्या यह feedback करता है, जी नहीं, feedback नहीं, ठीक है यह तो आपकी कमियां बताता है, grades, the answer is the grades, okay next question देखो, video फटाप, जैसी मैं question बोलू, video अपने आप pause कर लिया करो मैं कभी-कभी क्या होता है, सीधा answer बोल देता हूँ, time समझ भे नहीं आता, मतलब पता नहीं चलता, और video फिर मैं कोशिश करता हूँ, जादा लंबी भी ना बने, क्योंकि exam time में आपका भी time कम waste हो, देखो next, question number 12 which of the following is the most important for enhancing assessment इनमें से सबसे important चीज क्या है assessment को enhance करने के लिए, इसका मतलब assessment को और भी जादा strong करने के लिए और भी जादा अच्छे से सीखने के लिए, सबसे जादा important चीज क्या है, option देखो participating of teacher only, okay participating of student only, ठीक है planning by teacher, okay planning by student, ध्यान से, फटा-फट से answer को mark करो, ध्यान से करना option ध्यान से पढ़ना video pause करो, option ध्यान से पढ़ो question ध्यान से पढ़ो, मज़ेदार question है ठीक है, इसमें बहुत सारे confused होंगे, मुझे पता है, okay इसलिए ऐसे options डाले जाते है okay the answer is, the answer is planning by teacher, अब ये क्यों है, इसका reason मैं बताता हूँ, देखो ध्यान से सुनो इसका कारण ये है भाईया कि participating by the teacher, देखो question क्या है, enhance करना है हमें, enhance मतलब assessment को और ज़्यादा सुधारना है, ठीक है okay, participating of teacher only, अगर सिर्फ teacher participate करेगा मतलब किसी भी चीज़ के अंदर, अगर सिर्फ teacher participate कर रहा है, और student अब only लग दे है, तो मतलब student नहीं है है न, student नहीं है, तो क्या फाइदा उस assessment का कोई फाइदा नहीं है, assessment enhance हो गए नहीं फिर participating of student only, अब यहाँ पर student है, तो teacher important, मैंने example देखे बताया था, कि मैंने ये question series से बनाए है, ठीक है अगर मैंने ये question उल्टे सीधे बनाए होते तो शायद समझ में नहीं आते है न, तो ये planning है basically, और ये series में question बनाए गए है, तो यहाँ पर क्या होगा, आपको समझ में आ रहा होगा, कि भई essay question number 1 है, 2 है, 10 है, 11 है, ठीक है, तो essay करके series में, the answer is planning by a teacher, आचा planning by student क्यों नहीं है, एक बात बताओ, assessment करवाता कोई है, teacher, student थोड़ी करवाता है, तो answer यहाँ पर student कितना ही plan कर ले, तो चलनी तो teacher की है, है न, आप चाहे कितना ही कुछ भी कर लो, चलाओंगा तो मैं ही अपनी, है न, तो यह क्या हो जाएगा, question number 12 का answer, the answer is planning by a teacher, next question देखते हैं, question number 13, question number 13 क्या कहता है, देखो, if the weight of how, मज़ेदार question है, answer करना, गलत मत करना, यह video, अब यह जो question है, आपको time लगेगा इसमें, ठीक है, फटाफट से video को pause कर दो एक बार, उसके बाद, calculator का इस्तमाल मत करना, बिना calculator के इस्तमाल किए, इमान दारी से question को कीजिए, ठीक है, हो सकता है, ऐसा question आपसे पूछ ले, if the weight of raghav is 65 kg, and the height is 151 centimeter, what will be the body composition of the raghav, यह BMI के formula पर question है, BMI का formula आपको याद होना चाहिए, for your kind information मैं बता देता हूँ, कि BMI is equals to weight in kg, ठीक है, weight किस में लिखना है हमें, kg में लिखना है, और divided by, height किस में लेनी है, square में, लेकिन वो भी क्या होना चाहिए, भीया, meter के अंदर height होनी चाहिए, ध्यान अब यहाँ पर 151 cm है, पहले इसको meter में convert करेंगे, उसके बाद answer लिखाएंगे, ठीक है, I hope video pause कर ली होगी, तो मैं answer आपको बता देता हूँ, answer होगा इसका, overweight है भीया, वो, क्योंकि इसका answer कुष 28 point something कुछ आएगा, मैंने जो को दोड़ने की ज़रूरत है, चलो, next देखो, which of the following is the example of skill-based fitness, अब हमें यह पता लगाना है, कि कौन सा एक example है, जो skill-based fitness पे है, okay, देखो options, फटा-फट से pause करो, ठीक है, उसके बाद answer mark करो, aerobic capacity, body composition, running, anaerobic, ठीक है, देखो, aerobic capacity हो गई, body composition हो गया, और anaerobic हो गया, यह सारे क्या है भाईया, यह health related है, ठीक है, यह क्या है, health related है यह तीनो, बचा क्या, running, तो यह running किसके basis पे हो गया, skill-based के उपर, ठीक है, कोई कितना तेज दोड़ सकता है, यह उसकी skill के उपर depend करेगा, तो इसका answer क्या हो जाएगा, इसका answer हो जाएगा, question number 14 का answer होगा, C, okay, next देखो, skill-related fitness is based on, अब जो skill-related fitness होती है, वो किसके उपर काम करती है, किसके उपर based होती है, ध्यान से सुनो, क्या वो running के उपर based होती है, नहीं, क्या वो action के उपर based होती है, नहीं, क्या वो balance के उपर based होती है, बहुत सारे लोगों को लग रहा होगा, इसमें क्या answer दे, क्योंकि running भी एक fitness skill related है action भी skill related है balance भी skill लेकिन हमने बोला है कि किसके उपर depend करती है यह depend करती है neurons के उपर skill related fitness ठीक है और यह तो क्या है running action और balance यह एक type है किसके skill related fitness के type है तो इसमें confused मत होना ठीक है इसलिए यह question बनाया गया है next देखो question number 15 क्या कहता है sorry 16 question number 16 क्या कहता है which of the following is not the example of health related fitness simple सी बात है इन में से आपको बताना है कि health related fitness का example कौन सा नहीं है question ध्यान से पढ़ना health related fitness का example कौन सा नहीं है तो strength है flexibility, coordination, high blood pressure video pause करो answer mark करो फटा फट से the answer is coordination the answer is coordination health related fitness मैंने discuss किया था aerobic, anaerobic strength, flexibility और high blood pressure कुछ नहीं है body composition यह एक टाइब से मतलब जो anaerobic जिसको बोलते है sorry aerobic this is aerobic high blood pressure और anaerobic क्या होता है low blood pressure ठीक है low BP okay now next देखते हैं और यह क्या है जो है आपके health related fitness है okay तो यह क्या है coordination क्या है यह एक skill related है यह किस से related है skill related fitness है भईया समझ में आई बात okay next देखते हैं देखो question number 17 question number 17 क्या कहता है why assemblies conducted in the school बड़ा सा simple सा सवाल है ठीक है एकी बई जो assemblies होती है वो school में क्यों conduct कराई जाती है हमें वो बताना है to make understand the student the philosophy of the school okay हो सकता है for free play okay to improve etiquette in the children ठीक है to punish for not wearing the proper school dress फटा बट से pause करो answer बताओ ठीक है to wearing to punish for not wearing proper school dress आचा ही बात बताओ क्या ऐसा होता है आप लोगों के साथ किसी ने भी अच्छी dress नहीं पहनी हो या किसी की nails बड़े है बाल बड़े है shoe polish नहीं है तो उसको क्या assembly में punishment मिलती है जी हाँ बहुत schoolों में मिलती है ठीक है लेकिन उसका क्या ऐसा कोई main purpose होता है कि भुच्चों को सिर्फ punishment ही देनी है बिल्कुल नहीं कुछ लोग confused होंगे option number C और option number A में तो answer is option number A ध्यान लखना ठीक है ओके next देखते है इसमें कोई ऐसा explain करने वाली चीज थी नहीं इसलिए जिस भी question में लगेगा कि explain करना चाहिए मैं वहाँ explain करूँगा आपको ओके now question number 18 देखो if the BMI of Raul is 22 and he is of 144 cm what is the approximate weight of the Raul वीडियो को pause करो इसमें थोड़ा time लगेगा हो सकता है एक मिनिट दो मिनिट आपको लग जाए calculate करने में ठीक है इमानदारी से करना ठीक है भाई तो answer इसका आएगा आपको approximate weight निकालना है मतलब किस digit के सबसे नजदीक आएगा आपका weight the answer is 45 के करीब आएगा कुछ 45 point something कुछ answer आएगा तो इसका answer क्या हो जाएगा 45 kg ओके now next question देखो question number same BMI के formula पे काम करेगा question number 19 क्या कहता है हमसे यह कहता है 18 की खतम हो गई यह ठीक है question number 19 दूसरी unit का है that is the free play अब बात करेंगे किसकी भईया free play okay now which of the following have the universal rules not set by the participants question को ध्यान से पढ़ना question को ध्यान से पढ़ना भईया which of the following have the universal rules not set by the participants participants के द्वारा set नहीं करना है ध्यान रखना तो क्या play में तो हम अपनी मर्जी से कर लेते हैं game में participants के द्वारा universal rule follow करने है जो participant set करते हैं universal rules तो है rules तो follow होते हैं लेकिन participants set करते हैं game में तो answer is the sports ध्यान रखना इसका answer क्या हो जाएगा question number 19 का जो answer होगा वो होगा option number C that is sports okay next question देखो what is the primary aim of the free play जो free play होता है उसका primary aim बताना है मतलब main aim क्या है free play का okay पहला to make the best player okay to improve the skills to enjoy and have fun and none छीक है तो फटा-फट से pause करो answer बताओ the answer is option number C देखो free play की वज़े से player best हो सकता है बन सकते हैं बिल्कुल सही बात है बन सकते हैं जो कोई बंदा गली में cricket खेल रहा हो क्या पता हो एक दिन बढ़ा हो के कोई तगड़ा player बन जाए तो ये कर क्या रहा था free play कर रहा था शुरू में तो क्या ये best player बन सकता है बिल्कुल बन सकता है ठीक है क्या उसकी skills improve हो सकती है बिल्कुल हो सकती है लेकिन जो main purpose है main aim है 20 का answer C 21 देखते है which of the following is the advantage of excess use of free play जो excess use of free play करता है उसका कौन सा disadvantage है आपको बताना है advantage नहीं यहापे आपको disadvantage बताना है कि कौन सा नुकसान हो जाएगा retain interest अगर मान लो free play बहुत देर तक game खेल रहे हो बहुत देर तक free लोग गली में cricket खेल ले है तो क्या वो हमेशा खेलते ही रहेंगे बिल्कुल नहीं कभी तो interest घटेगा है ना तो क्या उनका interest बना ही रहेगा बिल्कुल नहीं तो answer A is गलत फटा फट से pause करो answer बताओ improve skills क्या उससे improve skills हो सकती है बाई क्या उससे improve skills हो सकती है बिल्कुल हो सकती है तो ये तो disadvantage नहीं है है ना promotes communication promotes communication अगर मानलो खेलते खेलते किसी की language अच्छी हो रही है understanding अच्छी हो रही है तो ये क्या हो जाएगा ठीक है ये तो अच्छी बात है disadvantage थोड़ी है अब देखो free play में क्या होता है कोई बताता तो है नहीं कि कैसे खेलना है कैसे नहीं बच्चे अपनी मर्जी से rule बनाते और खेलना शुरू कर देते हैं तो अगर मानलो उन्होंने गलत technique का rule बना लिया तो क्या होगा वो वैसे ही खेलते जाएगे और इससे क्या होगा उनकी जो technique के गलत होती चली जाएगी है तो इससे क्या होगा बाकी बाद में problem आती है next question देखो question number 22 question number 22 क्या कह रहा है when the play is planned it becomes question को ध्यान से पढ़ना options बड़े मज़ेदार है question को ध्यान से पढ़ना when the play is planned जब हम एक play को plan कर देते हैं तो क्या होता है क्या वो unstructured होता है क्या वो structure होता है play can never become structured play is always unstructured question को ध्यान से समझना options को ध्यान से समझना दिमाग लगाने की बारे अब आएगी धीरे धीरे next देखो यहाँ पे इसका answer होगा structured simple सी बात है इसका answer क्या होगा structured अब यह unstructured और play कैसे हो नहीं हो सकते हो बताते हैं play can never become unstructured यह statement कह रही है कि जो बच्चे जो खेलते हो खेलते हैं वो कभी structure हो इनी सकते बिल्कुल गलत अगर हम उसको planning के हिसाब से set कर दे तो structure बन जाएगा play is always unstructured जो play होता है वो हमेशा unstructured हो unstructured होता है नहीं भाईया ऐसा नहीं है play हमेशा unstructured नहीं होता ठीक है generally होता है बट हमेशा नहीं होता अगर मानलो कोई शुरुवात ही plan करके करे तो structured हो गया simple सी बात है ना ओके now why adult supervision is required in free play इसका answer हो question number 22 का answer है B why adult supervision is required in the free play free play में adult supervision क्यों required होती है वो बताना है बस ठीक है because free play में lead to better skills अब भाई अगर मानलो किसी की pause कर ले ना पहले और फिर answer बताना because free play में lead to better skills अब ये बताओ अगर free play में better skills हो रही है तो नुकसान है या फायदा है ये तो फायदा है ना तो ठीक है हमें पूछ रहे कि बड़े लोगों की जो निगरानी होती है जैसे बच्चे लोग खेल रहे है तो ऐसा क्यों जरूरी है कि बच्चों पे निगरानी रखना अगर किसी की skills improve हो रही है ये तो अच्छी बात है ये थोड़ी गड़बड बात है ये भी ठीक है तो answer number A, B और D तो बिल्कुल ठीक है था तो ये गलत हो जाए मतलब option number C will be the correct answer हमने इसमें पूछा क्या है कि जरूरत क्यों होती है तो option number C will be the correct answer ध्यान रखना इस चीज़ का option number C हो जाएगा इसका answer ओके so this was all about the unit free play ठीक है अब हम move करेंगे inventory management पे this is very important अब मज़ा आएगा देखो questions all करने में देखो stock of sports and fitness equipment ज्यान ज़स पढ़ना अब tricky questions आने वाले है stock of sports and fitness equipment requires stock of sports जो sports का जो stock होता है ठीक है और उसका जो equipment है वो क्या related किस से related है पहला reserve equipment क्या वो reserve equipment है क्या वो inventory equipment है क्या वो free play equipment है या फिर वो कुछ भी नहीं है कुछ भी नहीं है तो पहले ही कट गया simple दिवा कुछ तो है तो यहाँ पर फटा फट से pause करो मैं बताता हूँ answer is B inventory management का question है तो शुरू में ही stock क्या होता है basically stock जमा करना fitness equipment का that is known as the inventory मैंने जब video explain video में पहली ही line में यह definition बता ही थी आपको okay now next question देखते है question number 25 how budget is related to quality of inventory how budget is related to quality of inventory अब इस question को ध्यान से पढ़ो मजा आएगा देखो if budget increases the quality decreases if quality increases the budget decreases if budget decreases then the quality decreases if quality increases then the budget must increase फटा फट से इसको pause करो मजेदार question है option को पढ़ो और टिक लगाओ मैं बता देता हूँ इसका answer होगा option number D अगर simple सी बात है मैंने बताया था video के अंदर budget is directly proportional to Q मतलब quality अगर budget अगर यह budget increase हो रहा है तो quality increase हो जाएगी ठीक हैं और यहां फिर अगर quality increase हो रही है तो budget increase हो जाएगा simple सी बात है जितना ज़्यादा महेंगा product उतना ज़्यादा अच्छा मतलब उसकी जो quality है उतनी ज़्यादा अच्छी हो जाएगी ओके next देखो next जो है question number 26 for which purpose the following equipment is used किस purpose के लिए ये equipment का हम इस्तेमाल करते हैं ये आपको एक equipment दे रखा है किस purpose के लिए हम इस equipment का इस्तेमाल करते हैं देखो यहां पर ऐसे यू 위해서 हूआ हूआ ठीक है ऐसे क्या बना हूआ है यू बना हूआ है तो यह यू किस के लिए इस्तमाल कर सकते हैं? क्या यह jumping के लिए इस्तमाल करते हैं? Jump नहीं, jumping के लिए नहीं है, skipping के लिए भी नहीं है, this is the crawling, crawling मतलब, crawling समझते हो, crawling मतलब late के चलना, तो इसके अंदर से क्या करेंगे? कोई भी एक, for example, let's say, यह एक साप है, यह क्या कर रहा है? इसके अंदर से crawling होते हुए आ रहा है, ठीक है? इसके अंदर से क्या हो रहा है है? इस तरफ crawling करते हुए आ रहा है, मतलब, नीचे से ऐसे-ऐसे करके, ठीक है? तो यह क्या हो जाएगा? ऐसे होता है crawling, अब इसके अंद was the following is used, अभी है क्या मैंने बताया था कल, बीब है यह, बीब मतलब जो T-shirt होती है उपर वाली, जिस पर numbering लिखी होती है, ठीक है, जिस पर क्या होता है, numbering लिखी होती है, तो, के, लो, मैंने पहले answer ही बता दिया, इसका, for team numbers, simple जी बात है, ठीक है, तो, यहाँ पर क्या हो जाएगा, team numbers, ओके, for protecting from harsh climate, अच्छा, यह तो मैंने पढ़ा ही नहीं, for protecting from the harsh climate, क्या ऐसा हो सकता है, जो बीब होता है, बीब का मतलब क्या होता है, उस पर number लिखा होता है, जी नहीं, answer इसका A ही होगा, ठीक है, harsh climate से बचाने के लिए बीब नहीं होता, ठीक है, बीब का मतलब, ऐसी, उपर की जो covering होती है, जिस पे players के number लिखे होते हैं, आपने देखा होगा, जैसे धोनी का 7 number लिखा होता है, तो क्या है, उसका बीब है वो, ठीक है, बीब के उपर लिखा होगा है, ओके, next देखो, question number 28 क्या कहता है, which of the important factors needed to keep in mind while selecting sports equipment, sports equipment को जब हम select करते हैं, तो कौन-कौन सी चीज़े हमें ध्यान में रखनी चीए, क्या हमें age appropriation ध्यान में रखनी चीए, कि किस बच्चे के लिए, किस एज का sports equipment चीए, बिल्कुल सही हमें याद ध्यान में रखनी चीए, pause करो, फटावट से मा करो, क्या वो budget हो सकता है, जी बिल्कुल, quality का भी ध्यान रखना है, क्या वो infrastructure के हिसाब से लाना है, मान लो, आपके school में basketball का court ही नहीं, और आप उठा के लिया है basketball, तो infrastructure तो है ही नहीं, लेकिन फिर भी लिया है, तो यहाँ पर क्या होगा, sports equipment selection गलत हो जाएगा हमारा, ठीक है, the answer is the all of both, हमें infrastructure का भी ध्यान रखना पड़ेगा, budget का भी, quality का भी ध्यान रखना पड़ेगा, और age appropriation का भी ध्यान रखना पड़ेगा, समझे में आई बात, ओके, now let's move to the next question, that is question number 29, ओके, which of the following, which of the following equipment is used, अब यह किस purpose के लिए use होता है, देखो, आपने देखा होगा यह, step hurdle है, नामी समझ में आगा, step hurdle, crawling, crawling के लिए उपर देखा था भी, lifting, क्या इसके, क्या जिम की तरह उठा के lifting के लिए हो, नहीं, क्या यह jumping के लिए हो सकता है, हो सकता है, क्या यह pushing, क्या धक्का देने के लिए, बिलकुल नहीं, यह jumping के लिए इस्तेमाल होता है, ठीक है, ओके, now, why inventory management is important, हमें बताना है, कि जो inventory management है, वो जरूरी क्यों है, जो inventory management होती है, वो क्यों important होती है, हमें यह बताना है, बस ठीक है, तो देखो, to keep records of equipment, जो भी school में equipment होते हैं, उनका record रखने के लिए, ओके, to demonstrate the equipment in the PTM, देखो, मैंने इस units को combine कर दिया है, PTM वाली unit के साथ, तो यह, जो PTM था, उसका एक main outcome function था, क्या, to demonstrate the equipment, or to keep the records of the equipment, फटा फट से pause करो, वीडियो को, और answer को mark करो, option D क्या कहता है, to make personal use of school inventory, तो गलत है, तो answer, C will be the correct answer, बिल्कुल चाही, अब कुछ लोग होंगे, जो सिर्फ A को mark करेंगे, B को छोड़ देंगे, B को ध्यान से पढ़ो, to demonstrate the equipment in the PTM, जो inventory management है, उसका मतलब क्या होता है, inventory management मतलब, जितने भी fitness के equipment है, जैसे कोई sports हो गया, basketball होगी, football होगी, badminton का जो racket हो गया, वो सारी चीज़े आपको अच्छे से समाल के रखनी है, ठीक है, और वो समाल के क्यों रखते हैं, ताकि एक तो उसका record रख सकें, कि इतने हैं हमारे पास, इतने football हैं, इतने basketball, उसके बाद, दूसरा होता है, हम parents को दिखा सकें, कि देख होता है, यह भी होता है, होता कुछ नहीं है, तो मुझे पता है, लेकिन फिर भी क्या होता है, सिर्फ बच्चों के parents को attract करने के लिए क्या करते हैं, बहुत सारी चीज़ें दिखाते हैं, okay, so this was all about the self-test too, I hope आपने अपने जो marks है, वो note किये होंगे, कितने आए, कितने नहीं फटाफट से मुझे comment में बताईए, कितने आए हैं अपने marks, ठीक है, और जितने भी आपके दोस्त हैं, सबको ये channel फटाफट से जो videos हैं, वो send कर दो, क्योंकि परसो exam है, तो थोड़ा सा, अब क्या करना है विया, जितनी अच्छा, जितनी भी videos हैं वो सारी देख लो, जिस को जिसने नहीं देखी हैं, फटाफट से देख लो, और बहुत सारे बच्चे confused हैं, कहां से क्या तयारी करना है, क्या नहीं करनी, मैं आपको simple सी एक language बता रहा हूँ, आपने अगर मेरी videos और PDF कर ली, more than enough, इस से बाहर कुछ करने की ज़रूत नहीं है, क्योंकि हमने सब कर लिया है, कुछ भी हमने नहीं छोड़ा है, और जो बच्चे बोल रहे थे कि reports बनानी है, वो मैंने sample paper 2 जो video upload करी थी, उसके end में देखना यही दो question मैंने subjective question जो थे, वो discuss किये हैं, ठीक है, so उनको आप फटा फट से चेक करें, उनको देखें, ठीक है, उसके बाद आप व वो सीख जाएंगे, ठीक है, ओके, चलो ठीक है, आज के लिए बस इतना ही, चैनल को subscribe कीजिए, ठीक है, और फटा फट से share कीजिए और अपने marks, comments के अंदर, ओके, thank you so much and stay updated, best of luck.